यह मैं आपको मैं Amazon Web Services के free account के sign up का process दिखाऊंगा तो sign up करने के लिए आप aws.amazon.com की website पर जाएंगे और create a free AWS account के ऊपर क्लिक करेंगे आप अपना email address इंक्रिक करेंगे यह कोई भी valid email address हो सकता है यह gmail का address भी हो सकता है आपका company specific domain का address भी हो सकता है इसके बाद आप इस account के लिए password set करेंगे पासफ़ट की कुछ limitations है जिसमें उसका minimum 8 characters लंबा होना जरूरी है वो AWS के account name से associated ना हो उसमें at least special character यूज हो रहा हो इन सारी requirements को पूरा करते हुए आपको password रखें उस password को repeat करें to confirm और उसके बाद आप account को कोई भी नाम दे सकते हैं यह नाम आप बाद में change भी कर सकते हैं यह सरफ एक unique identifier है कि account का नाम क्या है इसके बाद continue पर क्लिक करें अब यहां पर आपके बस दो आप्शन से प्रफेशनल यह परस्नल आप इसको परस्नल एकाउंट के तौर के उपर sign up करें आप अपना full name यहां पर रखेंगे अगर आप account का नाम भी अपने नाम से रखेंगे तो यहां पर आपका नाम automatically आ जाएगा इसके बाद यहां पर आप आप आपना वह वाला एंटर करें इसके बाद अपनी city एंटर करें स्टेट पाकसान में जिस तरह पंजाब से फैडल कापिटल हो सकता है इसके बाद पोस्टल खोड़ और एंड के ऊपर यह जो चेक बॉक्स है इसको चेक करतें कि आप टाम्स और कंडिशन से एगरी करते हैं इसके बाद क्रियेट एकाउट इंड कांटिनी की बटन पे ख्लिक करें तो यहां पर आपको प्रियमेंट इंफॉमेशन एंटर कर नाँ है यहां यह पर अपना credit card की expiry date enter करें उसके बाद जो card holder का नाम है अगर आपके नाम पे आप अपना नाम इंटर कर दें जिसका भी credit card यूज करें हैं जिसके नाम पे वो भी नाम इसमें इंटर कर दें उसके बाद अगर इंटर कर सकते हैं यहां पर आपको डालना है जिसके ओपर AWS एक verification code भीजेगा यह पिछले वाले नंबर से डिफरेंट भी हो सकता है वही नंबर दुबारा भी हो सकता है तो आप country रीजन में पाकिस्तान select करें और cell phone number में अपना नंबर इंटर करें और security check के लिए एक capture है जो कि आपको रीइंटर करना पड़ेगा और यह capture रीइंटर करने के बाद आप सेंड SMS के बटन पर क्लिक करें तो आपके mobile के उपर एक 4-digit verification code आएगा जो आपको verification code receive हो जा तो आप उस verification code के एंटर करें और verify code का बटन दुबाएं तो अब आपका जो mobile phone number है और आपकी बिलिंग सिस्टम है वो associate होगी verification के साथ अब यह different type के support plans है अभी फिलाल आप free plan के उपर क्लिक करें क्योंकि इसमें certain चीजों की access नहीं है लेकिन free plan में आपको कुछ basic support packages AWS दिरूफ प्रवाइड करता है इस page के उपर आपको कुछ experience आपको लिए personalize करने के लिए amazon web services आप से पूछ रहा है क्या आपका role क्या है तो अगर आप अपना role student for now अगर consider कर लें क्योंकि आप AWS को सीखने के process में है और आप किन areas में interested है तो अगर आप websites और web apps बिल् यह सरफ आपकी services को customize करने के लिए है तो यह सब चोड़ा सा form आप submit कर लाए उसके बाद आप क्लिक करें sign in to the console को तो आपका जो newly created account है वो आपको login के लिए available हो जाएगा आपके पास यहाँ पर दो options है root user की और IEM user की अभी हम लोगों ने जो sign up किया है वो root user है तो root user को select करें और जो email address आपने use किया था sign up करने के लिए वो email address एंटर करें इसके बाद next की button पर क्लिक करें और जो password आपने रखा था वो password यहाँ पर एंटर करें sign in पर क्लिक करें और आप अपने AWS के management console में पहुँच चके हैं यह वीडियो यहाँ पर इंट करते हैं अगली वीडियो में हम लोग अब कुछ practical hands-on aspect को देखना शुरू करेंगे हैं तो मिलते हैं यह वीडियो में